द्रिश्टी आईएस की डेली करण न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है डेली करण न्यूज में चर्चया का विश्य है राय सीना डायलॉग दो हजार बाइस प्रधानमंत्री मोदी आज यानि 25 अपरेल को राय सीना डायलॉग का उधगातन करेंगे यह इस समवाद का सात्वा संसकरण है इस समवाद का आयोजन 25 से 27 अपरेल 2022 में प्रत्यक्ष प्रारूप यानि इन परसन फॉर्मेट में किया जाएगा राय सीना डायलॉग 2022 का विशय टेरानोवा इंपेशन्ट इंपेशन्ट इंपेरिल्ट रखा गया है यूरोपिय आयोग यानि यूरोपियन कमीशन की अध्यक्ष उर्सुला वर्न डेर लेयन इसकी मुख्य अतित्ही होंगी इसे छे विशयकत स्तंभों के साथ तैयार किया जाएगा लोग तंत्र पर पुनरविचार, व्यापार, प्रद्योगी की और विचारधारा बहु पक्षवाद का अंत, वैश्विक नेट्वर्क और, वाटर कॉक्सस, इंडो पैसिफिक में अशांत जुआर समुदाए इंक, स्वास्थे, विकास और ग्रहे के लिए प्रार्थमिक जवाब देहे हरित संक्रमण प्राप्त करना, सामाने अनिवारता, वास्तविकताओं को अलग करना सैमसन बनाम गोलियत, लगातार और निरंतर प्रद्योगी की युद्ध इस बार के संसकरण में 90 से जादा देशों और बहुपक्षिय संगठनों के 210 से अधिक वक्ताओं के साथ 100 से अधिक सत्र होंगे गौर तलबे की इस सार राय सीना डायलॉग, साइड इवेंट्स, बरलिन और वाशिंग्टन डीसी में आयोजित किये जाएंगे जान लेते हैं राय सीना समवाद के बारे में, यह भू राजनीती और भू अर्थ शास्तर पर भारत का प्रमुख सम्मेलन है यह 2016 से प्रतिवर्ष आयोजित की आ जा रहा है इसका आयोजन Observer Research Foundation यानी ORF के सहयोग से विदेश मंत्राले द्वरा की आ जाता है ध्यातव्या है कि राय सीना डायलॉग वैश्विक नीती निर्माण में, नेताओं को प्रमुख भू राजनीतिक विकास पर चर्चा करने के लिए आकरशित करता है प्रिये व्यूवर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए द्रिष्टी इस इंग्लिश यूटुब चैनल